आज के से विजय उत्सो कारिक्रम के आउसर पर बंच पर उपस्तित प्रदेश के हमारे लोग प्रिय और कर्मट प्रदेश अध्यक्ष मान्य स्रीप भुपेंद्र सिंग्छ चौतरी जी प्रदेश सरकार में मंत्री मंडल के मेरे बरिष्ट सहयोगी उप मुख्य मंत्री जोय से केशो परशाद मोर्य जी से प्रदेश पाठक जी और प्रदेश अध्यक्ष और प्रदेश सरकार में परिष्ट मंत्री जी स्वतंतर देव सिंग जी प्रदेश सरकार के कारगार मंत्री सी दारा सिंग चौहां जी प्रदेश सरकार के सैकरता मंत्री सी जेपीयस राठोर जी भारतिय जन्ता पार्टी संगठन के महा मंत्री मानेशी धरंपाल जी विधान परिष्ट सदस्य प्रदेश सरकार के पूर मंत्री और मंत्य प्रदेश के प्रभारी बानिय डॉक्टर नहेंदर सिंग जी भारतिय जन्ता पार्टी प्रदेश के हमारी सभी महा मंत्री गण अन्य पदारिकारी गण और उपस्तित सभी बैन और भाईयों मैं सबसे पहले आप सभी का इस विशेश आयूजन में प्रदे से अविनंदन करता हूँ आज का दिन अत्यंत महत्वकून दिन है देश के अंदर महाराष्ट और छारखंड राज्यों के विधान सभाओं के चुनाओं के पैणाम आये हैं और विभिन राज्यों में उपचुनाओं के पैणाम भी हम सब के सामने सबस्ट हुए हैं आज का जो जनादेश हैं अगर हम उत्तर प्रदेश की दिस्से देखें पार्टी गडवंधन ने साथ सीटें जीती हैं इस एध्यासिक विजय के लिए इसका स्री देश के सश्सी प्रदान मंत्री आदनियस नरेंद्र मोधी जी के नेत्रुत्व को उनके मारक दरसन को जाता है क्योंकि उनका यससी मारक दरसन और नेत्रत्व ही हमें डबलिंजन सरकार को सुरक्सा, सुसासन और संब्रिदी के मारक पर आगे वढ़ा करके लोग कल्यान के कारिक्रमों को जमिनी धरातल पर उतारने के लिए प्रेरित करता है ये प्रधान मंत्री मोदी जी के ससी नित्रत्व पर जनता जनार्दन के विश्वास की मोहर है जनता जनार्दन को ये टूट विश्वास है कि मोदी जी के नित्रत्व में उनकी नीतियां उनके निर्डें देश और समाज के अनकूल है और उस अनकूलता पर जनता जनार्दन की मोहर है इस संपूर्ण विजय के लिए मैं भरते चनता पार्टी के उन सभी समर्पित पदादिकारी और कारिकरताओं को जिन्होंने प्राण प्रण से जुड़ करके डवलिंजन सरकार के कारिकरवों को और उपलभ्यों को आम जन तक पहुचाने का कारिकिया है उन सब का मैं सौसर पर हिरदे से विनन्दन करता हूं और सभी विजय प्रत्याश्यों को मैं अपने और से हिरदे से बदहाई भी देता हूं हम सब जानते हैं कि पुरी देश के अंदर विरासत और विकास का एक 22 समनवे प्रधान मंतरी मोबी जी के नित्रितों में प्रारम्ब हुआ है, सुरक्षा का, सुसासन का, एक बहतरीन समन्वे और देशगी आर्थिक सम्रिदी को हम सब अपने आखों से देख पा रहे हैं। यह जो कभी सपना हुआ करता था, आज ही हकीकत में हम सब को नजर आ रहा है और इसलिए आज उत्तर प्रदेश की बिजय जो साथ विधानसवा सीटों पर उप्चनों में भारतिय जनता पार्टी गड़बंदन को प्राप्त हुई है। यह उत्तर प्रदेश की ओर से प्रधानमंत्री मोदी जी के अभियान को इस साथ कमल भी उस पूरे अभियान की प्रति समर्थी थे। इसमें मेरापूर, गाजियाबाद, कुंदर की, खैर, कटहरी, मजवा और फूलपूर की जनता जनार्दन ने जनादेश भारतिय जनता पार्टी के पक्स में दिया है। हम सब उनका अभार बेक्त करते हैं। ये चीज़ें दिखाती हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी के संकल्पों को जनता जनार्दन का पूरा अस्त्रीबाद प्राप्त है। और यह भी जनता जनार्दन ने स्पस्ट कर दिया है कि समाजवादी पार्टी और इंडी गडवंदन का लूट और जूट की जो पॉलिटिक्स है। अब इसके अंत की उद्घोषणा भी यह चुनाव है। स्वाभाई गुरूप से हमारे पनादिकारी और कारेकरताओं ने कड़ी मेहनत की। पूरी मजबूती के साथ, पूरी प्रतिवदता के साथ, इस पैणाम को लाने के लिए पूरी प्रतिवदता से लग करके इस अभ्यान को एक नई उचाई तक पहुचाया। मैं उन सभी को भी हिर्दे से इस जीद पर वधाई देता हूँ, जनता जनार्दन का मैं पूरी बिनम्ब्रता के साथ अईवादन भी करता हूँ। मित्रों, उत्तरवर्देश के अंदर ये पैणाम हमारे पक्स में हैं। और यही महराष्ट के अंदर भी हम सब को देखने को मिला है। एक प्रचंड और भूत्पूर्व एत्यासिक विजय भारती जनता पार्टी महायुती कड़बंदन को महराष्ट के अंदर प्राप्त हुआ है। यहाँ जो जनादेश महराष्ट के अंदर प्राप्त हुआ है। यह राम और राष्ट के अराधर आधर्य प्रधान मंत्री जी के सुस्षी नित्रित्तों को नए भारत के नए महाराष्ट के विश्वास की मोहर है, चत्रपती सिवाजी महाराज के आधर्सों की विजय है और बावा साथ रीमराव उम्बेट कर कापमान करने वालों की यह एक प्राजय भी है, महाराष्ट राच्य में भारती चन्पा पाल्टी महायुती कडवंदन के सहयोगी सिवसेना सिंदेगुट को जित्ती सीटे प्राप्त हुई है, महाविकास अगाडी यानि इंडी कडवंदन जो देश के अंदर है उसको कुल मिलाटी प्राप्त हुई है, आज एक बार फिर से स्कुष्ट हो गया है कि देश की जन्ता को मोधी जी की नीती, उनकी नियत, उनके नित्रत्वा और उनके निल्ड़ेयों पर अटूड विश्वास है, इस देश ने मोधी जी को अपना नेता माना है और उनके मारत दर्सन में पूरा देश, एक जुठ होकर कि उनके साथ खड़ा है, यहाँ आज का चुनाओ, चाइवा महराष्ट का चुनाओ हो, उत्तरब्रदेश का उप्चुनाओ हो, या देश भर में हुई उप्चुनाओ के पेड़ाम, इस वोर हम सब का ध्याना करसित करते हैं, या गाओ, गरीब, किसान, नौजवान, महिला, भिर्द, सोसित, पेड़ित और बंचित की आसा और आकांसा पर, जनता जनारदन की विजय का एक प्रतीक है, तुस्ती करण और सामप्रदाइक ताके सौट कट से, मार्ग से, सरकार बनाने का सपना देख रहे हैं, इंडी कड़ बंदन और महाविकास अगाडी की एक पराजय भी है, लाखों कार्यकरताओं के संकल्प की सिद्धिवी है, उनका परिश्रम आज सार्थक हुआ है, बीजेपी, एंडीय के और महायुती गड़बंदन के सभी कार्यकरताओं का मैं सौशर पर हिर्दे से, हारती घिर्दे से विनंदन करता हूँ, बिजाई परत्यास्यों को अपनी बदाई देता हूँ, खास तोर पर मुझे उत्तर प्रदेश के उप्चुनाओं के बारे में मद्दान के दिन से ही समाजवादी पार्टी जिस तरीकें से इनलकल प्रलाप कर रही थी, जनता जनारदन ने उसको कैसे जवाब दिया है, जो नौ विधान सवा सीटों पर उप्चुनाओं हुए हैं, उनमें कुंदर की, बारती जनता पार्टी, इस सीट को एक सवा लाग से दिक वोटों से जीत रही है, दिक वोटों से जीत रही है, और मुझे बताते वे प्रसंता है कि समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी कि यहां जमान जब्त होने वाली है, गाजियाबाद सीट भारती जनता पार्टी का प्रत्यासी लगभग 70,000 वोटों से जीत रही है, फूलपूर में भारती जनता पार्टी का प्रत्यासी 11,000 से दिक वोटों से विजई हुए है, खैर में भारती जन्ता पाल्टी का प्रतियासी 38,393 वोटों से विज़ई गुसित हुए है कटहरी में भारती जन्ता पाल्टी के सिधरमराज निसाद 33,700 सेधिक वोटों से विज़ई हुए है मेरापुर में भारती जन्ता पाल्टी के सयोगी दल रास्तिय लोक दल की प्रत्यासी सिमती मिथलेस पाल 30,426 वोटों से बिज़ई गोसित हुई है और मजवा में भारती चन्ता पार्टी की प्रत्यासी 4863 वोटों से बिज़ई गोसित हुई है ये कुल जो भारती चंता पार्टी और स्योगी दलों के प्रत्यासी बिज़ई हुए हैं ये उनके आंकड़े आपके सामने में दे रहा था और समाजवादी पार्टी का प्रदर्शन का आंकलन आप कर सकते हैं समाजवादी पार्टी तो कहती थी कि सीसामोव और कुंदर्की का चुनाओ कैंसिल होना चाहिए सीसामोव में समाजवादी पार्टी विज़ई हुई है लेकिन समाजवादी पार्टी की प्रत्यासी वहाँ पर मात्र 8600 वोट से जीती है आप अन्वान करिए लोगसवाद चुनाओ में समाजवादी पार्टी ने 2022 में इस सीट पर समाजवादी पार्टी 2022 में जो हारकंतर था या 12200 से दिक वोट से था और यहाँ इस बार केवल 8000 वोटों तक सीमित रह गई करहल 2022 में समाजवादी पार्टी का प्रत्यासी वहाँ 67500 से अधिक वोटों से विजयी हुए थे और इस बार यह अंतरमातर 14000 कर रह गया है यानि जो केशवजी ने कहा है कि अगली बार वहाँ भी कमल खिलेगा यह इस और हम सब को बात स्वश्ट कर देता है और मुझे बताते वे प्रसंता है कि जो यह पुरा चुनाओ हुआ है भारती जन्ता पार्टी गडवंदन ने इस पूरे चुनाओ में 52-23 से दिक वोट पराप्त किये है जानि 50 प्लस वोट पर बीजेपी प्रदेश में इस पूरे उप्चुनाओ को प्रदेश भर में जीती है ऐसे ही महायुती गडवंदन ने महाराष्ट के अंदर भारती जन्ता पार्टी 288 में से भारती जन्ता पार्टी 131-32 सीटों पर भारती जन्ता पार्टी आगे लीट कर रही है सिवसेना सिंदेगुट 55 सीटों पर और NCP अजीत मवार गुट 40 सीटों पर क्यानि कुल 226 सीटों पर अकेले भारती जंता पार्टी महायूति गडवंदन विजयी हो रहा है। याद करिए सिफसेना सिंदे गुट के पास 55 सीटें आ रही हैं। और महा अगाड़ी गडवंदन इंटो इंडी गडवंदन है अखिल भारती अस्तर पर ये मात्र कुंचाज सीट जीत रही है। 49 सीट से मात्र पर सीमी तरफ करके रह गई है। यानि देश की जनता नकारात्मक राजनीती को बांटने वाली राजनीती को पूरी तरह खारिच पर चुकी है। राश्टी एक पार खंडटा को मजबुती प्रदान करने के लिए सुरक्षा और संब्रिदी के लिए अपना जनादेश दिया है। मैं आप सब का एक बार फिर से अभिनन्दन करता हूँ बारती चंता पार्टी के उन लाखों कारेकरताओं का धिर्दे से उन्हें बदाई देता हूँ और विजयी प्रत्यासियों को भी अपनी बदाई देता हूँ बात बहुत धन्यवाजे